कैसे हैं आप सब लोग तो बेटा जी आज का जो मार टॉपिक है वह है एक्षली आम आज एमसी क्यों स्वाल करने वाले हैं चैप्टर नुबर 8 के जिसका नाम है डाइवर्सिटिफिकेशन अमंग प्लांट्स ठीक है उसका पहला एमसी क्यों कहता है कि रैपर डाइवर्सिफ को पता चलिया चाह आपके बुक में जो डवॉनियन पीरिट एविन दो डवॉनियन और कॉनिफिरस पीरिट जाना वो दोनों पीरिट ऐसे हैं जिन में रैपिड डाइवर्सिफिकेशन होई थी प्लांट्स में लेकिन डवॉनियन पीरिट के बारे में आपके बुक में नह तुझा नेक्स क्यूस्टिन दूसरा में गूसे कहता है कि इस पूर्स ओफ लेंड प्लांट टफ फ्लेक्सिबल एंड जिजिटन टू बायो डिग्रेडेशन बाय डेश अच्छा स्पूर्स जो होते है ना लेंड प्लांट के वह होते हैं अब यह पुछता है कि जो स्पूर्स है ना वो किसके बने होते हैं राइट वह कौनसी एक ऐसी चीज है जो इनको टफ बनाती है फ्लेक्सिबल बनाती है राइट और वह कौनसी है वह हमारे फौर्स हमारे बने होते हैं आपने लिकांप सीड Alleyام में बढ़ा था तो इससमें वह कहता है उनके पास जो इना अरड्र होते हैं इसको इसके बने में मदद करते है छो जो बना होता है में इसका मतलब में बना पास जो होते हैinder उनका होते हैंonne अब कहता है कि है पार्टी साइ यह जो एक्जाम्पल्स है वह में बता अचा यह लिखा हुआ है ठीक है है पार्टी साइ एंध्रिटो साइ एन्मोसिस अर्दे क्लासिस ओफ यह कौन आपने अगर बुक पढ़ा हो तो इसमें साफ शफाफ अलफाज में लिखा हुआ है कि यह क्योंकि इनके पास कोई वस्क्यूलर सिस्टम नहीं होता ठीक है इनकी बॉडी थैलस लाइक होती है चलो आगे बढ़ते हैं एमसी किस नमबर फॉर कहता है कि मोस्ट सक्सेस्फुल काइंड ओफ रिप्रोड़क्शन इस वाट डैफिनिल्ली है टीडो गैमी मतलब जब गैम इंट प्लांट इस विवीवग प्लांट जाएम गैमी कीखी और फॉर क्नियूर अद्री रिप्लांट केमी था बग elsastेस्ष दस बी ओफिनिल्हार सिस्टम आप और डैवार ट्रीव अवेंरेशन और बंस्क्युला प्लांट शोंजण पीलीं टिर्विव segregation टैश को जॉर होते हैं उनकी वाध होता है नो के ट्रेकापी ओता है उनकी पास क्या होता है उनके पास आपास हमारा बैसी का हुटा है सप्रोफाय्ट के रिच्ट नहांड के है ट्शीन हर्म होता है रागी कामा यह दिस इस प्रिमिटिव लिविंग वस्कुलर प्लांट इस अच्छा जो प्रिमिटिव वस्कुलर प्लांट है ठीक है प्रिमिटिव वस्कुलर प्लांट का मतलब होता है पहली बात तो हम कहते हैं कि मदब आर्ली प्लांट राइट वो प्लांट जो जिसका पहले हमें पता चला प्रिमिटिव लिविंग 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 तो इसे हम प्रोथेलर केते हैं अब कहते हैं डबल फर्टिलाइजेशन इस दे करेक्टर स्टिक फीचर आपने अगर अंगर प्लांट की लाइफ साइकल पढ़ी हो तो उसमें जो है ना वो ट्रिपलेट की फॉर्म में एंडोस्पर्म फॉर्मेशन करते हैं और वैसे भी एक स प्लांट जिसमें एक ही टाइम पे दो फर्टिलाइजेशन होती रहती है तो हम कहते हैं डबल फर्टिलाइजेशन के क्यारेक्टर किसके पास है एंडोस्पर्मिक प्लांट के पास है अब कहता है रेजन टर्बाइन पाइन और अप्टेंट फ्रॉम अचा रेजन होते हैं या पाइन होते हैं वो हमेशा हम मोस्ती की वीकेंड से जो है वो में मिलते हैं पाइन्स में से पाइन्स में से पाइन्स में सोर्स है ठीक है okay finally the last one और last हमारा कहता है कि in banana tree flowers are covered uh over by one or more large branches or brackets I don't know मुझे नजर नहीं आ रहा I hope it's brackets yeah it should be brackets like कहता है कि in banana tree flowers are covered by over by one or more large brackets some bracket is called these आप ये भी अच्छा बुक की लाइन है अगर आप बुक को खोलेंगे ना तो उसमें ये भी लाइन लिखा लिखी होगी कि banana tree के जो flower होते है ना वो brackets की form में होते हैं और जिसको हम क्या कहते हैं जिसे हम स्पैथर्स कहते हैं स्पैथर्स उनका नाम है जिने हम कहते हैं ब्रैकेट्स को कहते हैं जो लार्जली बनाना tree पर होती है ठीक है I hope it's fine now okay इस सेशन MCQs का खत्म एंड दुआओं में याज रखिएगा अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा सा भी की एडवन्टीश मिला है तो डू लाइक और सब्सक्राइब थैंक यू बाइबाए